Hello friends, आज हम जो है 5 point perspective करेंगे, जो हमने last class में कर रहा था, उसमें हमारी shading जो point था, shading वाला point वो left था, तो आज हम उसको cover करेंगे, चीक है, जितना भी हमने जो last class में जो भी कर रहा था, जिसने जो चीज नहीं देखिया, उसको पहले वो cover करें, तेन इसके बाद हम shading वाला step आज इसको complete करेंगे, चीक है, आएए, अब हम shading स्टाट करते हैं, चीक है, अब हम देखो इसमें shading स्टाट करते हैं, चीक है, shading जो है, जब आप beginners जो start करेंगे, तो उसमें आपको क्या करना है, beginners के लिए यह है, कि आप जब भी आप shading करो, तो आप कोई भी अपना जो light का source आपका कहीं से भी पढ़ रहा तो आप उसी को ही follow करो जिसी कि आप follow करो कि तो आपको आइडिया भी होगा कि जिस साई light पढ रही है और आपका वहाँ पर shading कौन सा शेट पढ रहा है लाइट गणट रहा है या फिर आपकी शेड़डव आरिये वहां पे तो आप इन सब चीजओं का ध्यान रखें चीक है ? तो हम स्टार्ट करते हैं हैं चीक है ? चीक है स्टार्ट करते है खार्त हैं यहां से आरहा है थिस साइड तो हम crít होंगई ??? इंक जो इस side काちら a खो़ेंस और यह घॉप पोशन्स है इन पर ज्याद हए और एपश्के रिफ्लेग रशयगे और एकिभी साइट के जह वियू है और यह सोब यहां सेट गुलिध दार्क शेड्स आएंगहे ठीट है तो अब हम इस में से यहां आपको यह शेडिंग जिस एंगल में आपका ऑब्जेक्ट हो उसी एंगल में आपको शेडिंग करनी है इसका ध्यान ज़रूर रखना है आपको और शेडिंग हमेशा स्टार्ट करनी है आपको लाइट शेड से ही देन डाक शेड पर जाहिए है मैंने लाइट और डाक शेड की वीडियो बना रखी है तो वो जिसने नहीं देखिया वो यह वाली वीडियो शेडिंग की वीडियो है वो भी शेडिंग सीखना भी बहुत इंपॉर्टन है जब भी आप कुछ ऑपजेक्ट बना गए शेडिंग बहुत इंपॉर्टन डोल भी होता है अब इसमें हम थोड़ा और डाक शेड देंगे अब इसमें डाक शेड के बाद अब हम यहाँ पे यह हैं दिस साइड जो होगा हमारा यह एकदम ब्राइट पार्ट रहेगा चीक है और इस साइड मारा मीडियोम टून रहेगे चीक है के लिए हम पैंसिल को हम थोड़ा दूर से होल्ड करते हैं जिसे की एजली हमारा मीडियम टून और लाइट टून शेड आ जाया है जिक है इसे जब मेरियम टून यहाँ पर आपका डाक शेड रहेगा की ब तक के लाइड़ा दूनोग्या है अब देखिए इसके बाद हम यह वारा जो हम शेड होगा मारा मीडियम टून सेम वही स्टैप को हम फॉलो करेंगे इसको थोड़ा सा हम अब थे कहां नेक्स स्टैप अब नेक्स स्टैप अब हम नेक्स स्टैप हमारा यह वाला स्टैप यह मारी मीडियम टून स्टैप जाहे गए देखो इसमें जो शेडिंग जाहेगी हम कुछ ऐसे करेंगे इससे कि थोड़ा कफी लगे यह अब इसके बाद हम नेक्स अबजेक्ट में हम करेंगे नेक्स अबजेक्ट हमारा विद इस वन अब यह देखे यहां पेजे है लाइट पड़ रहा है यह ब्राइट पाद रहा हमारा इस वन उन इस वन इस अब विल ब्राइट पाद है तो इसले इसको ब्लांक चुड़ेंगे चिक है यह अरे आइट इस वन अब लाइट पाद है तो इसले इसको ब्लांक तो इसलिए मैं यहाँ पर कोई वाइट शेड नहीं अप्लाई कर रही हूं जो मैंने ब्लांक स्पेस हमने जो यह ब्लांक स्पेस छोड़े हैं तो यह वाला पार्ट जो हमारा ब्राइट पार्ट है ठीक है अब इसके बाद जो यह वाली टोन होईगी मैं अगें दिस वन विल्ल बी लाइटर एंद दिस वन विल बीडार पार्ट है यहां पर जो अइसे जो कॉनिस आपर जो हमारे बिल्डिंग होती है कुछ भी हम जब रओ करते हैं तो उसमें क्या होता है जब भी shading करते हैं तो भी shading का धियान देना होता है जैसे हमने जो down में जब shading करी है हमारा जो starting का angle था वो हमारा इस direction में था लेकिन जब नीचे जाएंगे जब हमारी नीचे drawing होईगी तो हमारी कुछ इस angle में जाएगी and then center में straight and then फिर हम ऐसे lines को follow करेंगे इस तरीके से और down में हम shading में यह vanishing point जब down में जाएगा तो यह इस lines को follow करेंगे ठीक है तो shading का भी इसे जरूर आपको ध्यान देना है अब इसके बाद अगर हम यहाँ पर shading आएगी यह वाला bright part होगा that means this one will be dark see this one okay now this one will be dark so इसमें जो हमें बस two side जो दिख रही थी तो इसमें हमने इसलिए one side हमने shading करें okay now the next will be this one the down one okay see again this one will be light okay bright part then this one will be medium tone यह वाला जो अपर वाला पोशन होगा हमारी medium tone में जाएगा और यह dark tone में जेक है ishetz ऑका इसको आ आप झालदी सेहें में फ्ल कर लेते हैं इसमें कल्रीं में शेरीड उपलाई कर लेते हैं अग्र juicy this one will be medium yeah इसको हम थोड़ा सा हाइलेट कर देंगे स्लाइम को okay now this one will be again this one will be bright and this one will be medium see my pencil का जो direction है यह भी change हो रहा है हमारा medium tone है and then okay now this one and this one will be left and this one is left अब यसमें चाह हमारा this one will be bright अब यह हमारी medium tone में जाएगी अब यह bright part जाएगा और यह हमारा dark tone जाएगा चीक है यह medium tone है हमारा यहां पर यह देख एक चीज में बता रहे हूँ यहां पर क्या हुआ था यह वाला portion इसमें यह वाला पोशन विजिबल हो रहे है और लाइट यहां से पढ़ रहे है तो यह आपका जो लाइट है इसके ऊपर पढ़ेगा चीक है यहां पर उपर पढ़ रहे है तो और सेम यह गया तो इसलिए यह वह जो हमारा जो साइट है यह मीडियम टोन में जाएगा outlined Metных fuerza कृषब कर यहां पोशनमीव इसलिए मेर्यम टोन की का मैं इसके बाद ही बॉक्स का यह इतना इतना पोशन हमें विजिबल हो रहा है बस अमें इतना पोशन विजबल हुआ है तो हम इतने से पोशन में ही डाक टोन करेंगे यह टोन हमारी डाक टोन में आई है बचाे इस भी रहा हमारी तोन इस यह सें मीडियम तोन ऑप्ल ओगे में इस यहां कराए वह अगर सेंग अगर सेंु प्लाइबाए था है लेकर अगर टोन गर वह लुगे में अरह कर दोने खेलल राई यहां प्लाइ करा था यहां इसी टेक्नीक को फॉलो करेंगे एज इसको पहले से थोड़ा सा शाप करूँ अप्लाइ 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 इसको मैंने इसके अकॉर्डिंग थोड़ा सा डाक कर रहा है लेकिन इसमें भी सेम शेड्स ही हाएंगे यही वाला ब्राइट पाट इस वन विल बी डार्क एंड इस वन इस मेडियम टॉन चीक है फाइनली गाइस आज हमने जो है फाइव प्रेटिव जो है आमने कम्प्लीट कर लिया है इसमें जो भी आपको जो नहीं समझाया है और शेडिंग वाला पार्ट है फिक कुछ भी अगर आपको परस्पेक्टिव में प्रॉब्लम हो रही हो तो आपको इसमें लाइन्स की कोई भी नीड नहीं होगी आप डिरेक्ट ही आप इसको बना पाएंगे चीक है सो अब हम निक्स क्लास में मिलते हैं टेक क्या बाबाई एव गुद दे